नमस्कार, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं मुकुंद। आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे टूल्स के बारे में बताएंगे जिस टूल्स का यूज करके आप बहुत सारे लैंग्वेज में आप Voice Typing कर पाएंगे। इस वीडियो में हम आपको एग्जांपल के तौर पे हिंदी का जो Voice Typing है वो करके दिखाएंगे और आप अपने अकॉर्डिंग इस Voice Typing के थ्रू पैराग्राफ वगैरह चेंज कर सकते हैं और काफ़ी एक्यूरेट Typing आपकी होगी। बस थोड़ा आपको अपने प्रोनाउंसिएशंस पे ध्यान देना है और इसमें ऐसा भी नहीं है और Typing की तरह कि आप फास्ट बोले नहीं तो अगर गैप होगा तो आपकी Typing रुक जाएगी, ऐसा नहीं है। आप आराम आराम से पढ़ के भी आप इसका यूज़ करके सटीक Typing कर सकते हैं। तो क्या है ये टूल्स, कैसे आप इसका यूज़ कर पाएंगे, सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ नोटिफिकेशंस बेल को भी क्लिक कर ले ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए तो इसकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे।
इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको अपने लैपटॉप में या आप पीसी में यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे क्रोम ब्राउजर्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप उसमें किसी भी जीमेल अकाउंट से आप उसमें लॉगिन हो जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे एक जीमेल अकाउंट से मैं अपने लॉगिन हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे जो डॉट का साइन दिख रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे डॉक्स खोजेंगे। ये जितने भी आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये सारे के सारे गूगल के द्वारा ये सर्विस प्रोवाइड की जाती है। इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लॉट करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए डॉक्स का ऑप्शन मिलता है, हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आपको कुछ टेम्पलेट मिल जाते हैं। अगर जैसे रिज्यूम का है, ब्राउचर्स है, इस तरह के आप यहाँ से एडिट करना चाहते हैं तो इस टेम्पलेट का यूज कर सकते हैं। और आप फ्रेश करना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्लैंक का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करेंगे तो हम भी यहीं पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आप यूं कह सकते हैं कि आपके सामने जो वर्ड आप ऑफलाइन यूज करते हैं वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। सारी चीजें लगभग उसी तरह की आपको यहाँ पे मिलता है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि हम कैसे इस डॉक्स का यूज करके हम यहाँ पे हिंदी Typing कर सकते हैं। अगर हमें हिंदी नहीं आती है फिर भी यहाँ पे आप वॉइस हिंदी Typing कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो उसके लिए आप यहाँ पे टूल्स का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे Voice Typing का ऑप्शन मिलता है, आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक माइक का साइन बन जाता है और यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट लैंग्वेज है वो इंग्लिश रहता है, तो इस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप हिंदी लैंग्वेज इसमें सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं, आप जिसमें भी कंफर्टेबल है Typing करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ इस तरह से हम लेके आएंगे और यहाँ पे देखेंगे कि हमारा हिंदी कहाँ पे है। तो देखिए हमारा हिंदी यहाँ पे है, हम इस पे क्लिक कर देंगे।
अब हमारा, हम जो है टाइपिंग के लिए रेडी हो चुके हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, सिंपली आप इस माइक पे क्लिक करेंगे और आप जो भी बोलेंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे टाइप होगा। तो किस तरह से होगा तो चलिए हम आपको दिखाते हैं और हम इस पे क्लिक करते हैं। अब हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं कि मैं जो भी चीजें बोल रहा हूँ वो सारे के सारे अब यहाँ पे टाइप हो रहा है। बिल्कुल फ्रेश टाइपिंग होती है। अगर आपको लगता है कि कहीं पे टाइपिंग में प्रॉब्लम है तो आप उसे सुधार भी सकते हैं, लेकिन मुझे जहां तक लग रहा है अभी तक मैं जो देख रहा हूं इसमें कहीं पे भी टाइपिंग में कोई प्रॉब्लम्स अभी मुझे नहीं दिख रही है और काफी फास्ट टाइपिंग होती है। जिस तरह से आप बोलते जाएंगे यहाँ पे टाइपिंग होते जाएगा। और इसे स्टॉप करने के लिए आप सिंपली इसी माइक पे क्लिक करेंगे तो ये टाइपिंग रुक जाएगा। फिर इसे कंटिन्यू करना है तो फिर इसी पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपकी जो टाइपिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। जहां से छोड़ेंगे वहीं से स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कहीं पे आप बोले हैं, जैसे ये है, आपको लगता है कि ये यहाँ पे गलत हो गया है, हो सकता है कभी कल आपकी प्रोनाउंसिएशन जो हो वो गूगल नहीं समझ पाया, अगर गलत होता है तो इसको यहाँ से डिलीट कीजिए और यहीं पे माइक को यहाँ पे प्रेस कीजिए और जो भी चीज़ें आप बोलेंगे वो फिर से टाइप शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और फिर इसे पॉज करने के लिए इसी पे आप क्लिक करेंगे, ये पॉज हो जाएगा। अब इसका आप प्रिंट कैसे लेंगे, चाहे अगर आप वर्ड में टाइपिंग करना चाहते हैं तो इसे आप फिर वर्ड में कैसे लेंगे जो ऑफलाइन हम यूज करते हैं, तो सिंपली आप इसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी करके कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद या आप यहाँ पे क्लिक करके भी कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके कॉपी करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे वर्ड ओपन करेंगे और यहाँ पे वर्ड टाइप करेंगे और यहाँ पे वर्ड पे कुछ नहीं करना, आपको सिंपली कंट्रोल और वी कर देंगे। ये आपके वर्ड में आ गया। और इसको जिस तरह से आप एडजस्ट करना चाहते हैं, सजाना चाहते हैं, आप सजा सकते हैं। आप चाहें तो वहां पे भी सजा सजा के Voice Typing कर सकते हैं। तो ये आपके सामने इस तरह से आया और इसको आप सेव करके और प्रिंट लेना चाहते हैं तो आप प्रिंट ले सकते हैं। तो इस तरह से आप गूगल के इस फंक्शंस का यूज करके आप Voice Typing कर सकते हैं। अगर आपको नहीं भी आता है तो भी आप अपना Voice Typing कर सकते हैं।